हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम स्टिचिंग मशीन या सिलाई मशीन को चलाने के लिए जो मोटर कनेक्ट की जाती है, इस मोटर के चलने से कितने यूनिट का कंजम्पशन होता है और यदि इस मोटर से कंटिन्यू हम स्टिचिंग मशीन को चलाते हैं तो इस मोटर के द्वारा एक दिन में कितने यूनिट का कंजम्पशन किया जाता है और एक महीने में इसके द्वारा कितने यूनिट का कंजम्पशन किया जाएगा और उस यूनिट के हिसाब से हमारे यहाँ पर कितना बिल आने वाला है, इन सभी कैलकुलेशन को आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। यदि आप टेलरिंग का काम करते हैं तो आप बेसिकली स्टिचिंग या मोटर को जरूर कनेक्ट करते होगे, तो इसका कंजम्पशन आपको पता होना चाहिए। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने सेरा स्पेजियल की जो इलेक्ट्रिक सिलाई मशीन होती है उसके द्वारा कितने यूनिट का कंजम्पशन किया जाता है बिल्कुल डिटेल में सीखा था। यदि आपने अब तक वॉच नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप देख सकते हैं। वैसे इस मोटर की नेम प्लेट पे से आपको कुछ नजर नहीं आ रहा, बट हम आपको दूसरी एक मोटर दिखाते हैं जिसकी नेम प्लेट पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए उस नेम प्लेट पे हम देखें तो उस पर जो एम्पियर दिया गया है यहाँ पर वह 0.05 एम्पियर हमारी मोटर करंट लेती है। बेसिकली ये वाट देखा जाए तो 50 वाट की मोटर है, आप नेम प्लेट पे देख सकते हैं। वोल्ट देखा जाए तो सिंगल फेज 220 वोल्ट पे चलने की मोटर है। आरपीएम इस मोटर के आप 2800 देख सकते हैं। अब हमें यहाँ पे unit consumption निकालना तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो हमें कॉन्सेप्ट काम में आने वाला है वो है 50 वाट और कितने वोल्ट की है, सिंगल फेज 220 वोल्ट की है। इसके जरिए हम आसानी से unit consumption कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले यदि आप बिगिनर से तो आपको ये पता होना चाहिए यूनिट और के डब्ल्यू एच एक ही होता है। के डब्ल्यू एच को ही हम बेसिकली यूनिट कहते हैं। अब यहाँ पर हमें यदि के डब्ल्यू एच पता हो तो हम वहां पर यूनिट का कंजम्पशन निकाल सकते हैं, बट यहाँ पर सिर्फ हमें वाट पता है, कितने वाट की है, 50 वाट की है, 50 वाट की है। यदि हमें यहाँ पर किलो वाट पता हो तो वह कितने घंटे चली है उस हिसाब से उसका मल्टीप्लाई करके किलो वाट में आवर का मल्टीप्लाई करके हम वहां पर यूनिट निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमें किलो वाट पता होना चाहिए। तो जैसे कि watt to kilo watt conversion करना है तो हमें वहां पर watt to kilo watt conversion करने के लिए 1000 से डिवाइड करना होता है। ठीक है, काफी बेसिक है ये। हमारे पास वाट कितना है, 50 वाट है। इसमें यदि हम 1000 से डिवाइड करते हैं तो 1000 से डिवाइड करने पे हमारे पास जो आंसर आएगा वो 0.05 किलो वाट आने वाला है। That means हमारे पास ये जो 50 वाट की या 50 वाट की मोटर है ये 0.05 किलो वाट की मोटर है। काफी सिंपल है। अब हमें किलो वाट मिल चुका था, हम unit calculation आसानी से कर सकते हैं। यदि हमारी मोटर एक घंटा चलती है तो कितने यूनिट बनाएगी, तो हमें क्या करना सिंपल है, 0.05 किलो वाट की मोटर है। यदि एक घंटा चलती है तो किलो वाट में हमने आवर का मल्टीप्लाई किया तो इसके द्वारा एक घंटे में कितने यूनिट का कंजम्पशन किया जाएगा, तो 0.05 यूनिट का कंजम्पशन किया जाएगा। अब यदि हमें एक दिन में निकालना है, एक दिन में कितना कंजम्पशन होगा, तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि एक दिन में हमारी मशीन या मोटर कितने घंटे चल रही है।
सपोज आप आपकी मोटर को 10 घंटे चला रहे हैं, 12 घंटे चला रहे हैं, 14 घंटे चला रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फॉर एट एन एवरेज हमने माना कि हमारी जो मोटर एक दिन में 10 घंटे चलती है। इस हिसाब से देखिए एक यूनिट का एक घंटे में इतनी बनाती है तो 10 घंटे में कितनी बनाएगी, क्योंकि एक दिन में 24 घंटे होते हैं, बट 24 घंटे हम किसी लोड को कंटिन्यू चलाते नहीं है, उसका रनिंग लोड हमारे ऊपर डिपेंड करता है हम कितना चलाते हैं। यदि एक दिन में हम 10 घंटे चलाते हैं तो 10 घंटे चलाने पे वह कितने यूनिट का कंजम्पशन करेगी, 0.5 के डब्ल्यू एच। यदि हमारी मोटर एक दिन चलती है और एक दिन में 10 घंटे चलते हैं तो उसके द्वारा 0.5 के डब्ल्यू एच यूनिट का कंजम्पशन किया जाएगा। इस हिसाब से यदि हम 1 मंथ का निकालें तो 1 मंथ का निकालना भी काफी आसान है। देखिए एक दिन का हमने निकाल लिया, 1 मंथ में 30 दिन होते हैं, 30 डेज होते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जितना एक दिन का आया है 0.5 में 30 का मल्टीप्लाई कर देना, काफी सिंपल है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। यदि 30 का मल्टीप्लाई करते हैं तो 15 या 15 यूनिट या के डब्ल्यू एच पर मंथ हमारी इस मोटर द्वारा कंजम्पशन होने वाला है। यदि हम इस मोटर को चलाते हैं तो इस मोटर के द्वारा यदि हम एक दिन में 10 घंटे चलाते हैं तो एक महीने में 15 यूनिट का कंजम्पशन होने वाला है। अब मेन क्वेश्चन आता है कि इस मोटर के चलने से बिल कितना आएगा, तो इसके लिए हमें पता होना चाहिए पर यूनिट चार्ज कितना लग रहा है। दैट मीन्स एक यूनिट का चार्ज कितना लग रहा है, ये आप आपको इलेक्ट्रिक जो बिल होगा उसके ऊपर मिल जाएगा पर यूनिट चार्ज कितना लग रहा है। वैसे अभी 5, 6, 7 और इंडस्ट्री में 8 रुपीज तक भी पर यूनिट चार्ज लग रहा है। आप आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल पर देख ले क्या चार्ज लग रहा है, हम 6 रुपीज के हिसाब से कैलकुलेशन करें जिस तरह हम हमेशा करते हैं। यदि एक यूनिट का चार्ज 6 रुपीज लग रहा है तो एक दिन में हमारी कितनी यूनिट बनी थी, 0.5 बनी थी। तो एक दिन का कंजम्पशन हम निकाले, एक दिन में कितना हमारे पास कितना बिल आने वाला है, कितना पैसा हमें पे करना हो गए, तो 0.5 हमारी टोटल के डब्ल्यू एच यूनिट थी जैसे कि हमने निकाला था। अब इसमें हमें 6 का मल्टीप्लाई कर देना क्योंकि पर यूनिट चार्ज 6 रुपीज लग रहा है। तो यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने पे 3 रुपीज हमारा आंसर आता है। यदि हमारी मोटर चलती है तो एक दिन चलने पे उसके द्वारा 3 रुपीज का बिल हमारे पास आने वाला है। इसी तरह हम आसानी से हमारे पास एक महीने का unit consumption भी है तो एक यूनिट का बिल भी हम आसानी से निकाल सकते हैं। 15 यूनिट बनी थी और एक यूनिट का चार्ज 6 रुपीज लग रहा है, तो 15 में 6 का मल्टीप्लाई किया तो 19 रुपीज, 90 रुपीज। यदि हमारी कोई मोटर 50 वाट की मोटर है और वो एक दिन में 10 घंटे चलती है तो उसके द्वारा पर मंथ बेसिकली जो बिल आने वाला 90 रुपीज आने वाला है। हम इस हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। यदि आप इलेक्ट्रिक मशीन जैसे कि शेरा की, ओसा की जो मोटर आती है उसका कंजम्पशन निकालना चाहते हैं, उसके ऊपर हमने पहले ही वीडियो बनाया, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friend.